हेलो दोस्तों दोस्तों मैं आज DU Recorder की setting के बारे में कुछ आपको बताना चाहता हूँ कि आप DU Recorder से क्या-क्या कर सकते हैं। DU Recorder बहुत चलाना आसान है और इसमें वाटरमार्क भी नहीं आता है। तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में। इस वीडियो को आप अंत तक देखिए। तो पहले जाएंगे हम इधर setting में। setting में देखिए आपको क्या-क्या मिलता है। पहला है वीडियो रिजोल्यूशन। वीडियो रिजोल्यूशन में आपको ये फ्री में बिना वाटरमार्क के 1080 पिक्सल तक के वीडियो रिकॉर्ड करने देता है, जो आपका स्क्रीन रिकॉर्ड करता है। उसके बाद आप देखते हैं वीडियो क्वालिटी में। तो वीडियो क्वालिटी में भी आपको 12 M B P S, आठ M B P S, पाँच एम बी पी एस, ये आपको शायद पता नहीं होगा। वीडियो क्वालिटी में ऐसा होता है कि आप यदि youtube के लिए वीडियो बना रहे हैं तो आप यदि 12 एम बी पी एस रखते हैं तो ये अच्छा होता है। तो इसमें बारह एम बी पी एस आप कर देते हैं तो अच्छा है, नहीं तो आप ऑटो रखेंगे तो भी ऑटोमेटिकली अच्छा ही रिकॉर्ड करेगा। उसके पास, उसके बाद है एफ पी एस। तो एफ पी एस है, इसको भी आप ऑटो रखिए। मतलब कौन सा आपको बदलना चाहिए वो मैं बताऊंगा। उसके बाद है वीडियो ओरिएंटेशन। तो वीडियो ओरिएंटेशन को आप लैंडस्केप कर सकते हैं, क्योंकि youtube में हम लैंडस्केप में ही वीडियो रिकॉर्ड करते हैं और youtube का जो फ्रेम रहता है उसमें लैंडस्केप वीडियो ही सही रहता है। तो वो लैंडस्केप कर सकते हैं आप, लेकिन आप ऑटो भी रखते हैं और आप मोबाइल को रोटेट कर देते हैं तो भी वो लैंडस्केप में ही रिकॉर्ड करेगा। उसके बाद आपको रिकॉर्ड ऑडियो चालू करना है। इससे क्या होगा, आप जो भी बोल रहे हैं उसमें जो भी आपका ऑडियो आप मतलब जो बोल रहे हैं वो आवाज़ रिकॉर्ड होगी। वीडियो लोकेशन में आप जाके setting कर सकते हैं कि आपको अपना मतलब जो आ, वीडियो रिकॉर्ड करके जो वीडियो कहाँ पे आपको रखना है और आपके पास कितनी एमबी बची है, ये सब भी उसमें जान सकते हैं। इन्वर्ट वीडियो कलर कुछ काम का नहीं है, वो करने की ज़रूरत नहीं है। रिपर ये भी कोई काम का नहीं है। रिकॉर्डिंग मोड, तो रिकॉर्डिंग मोड को भी आप स्टैंडर्ड रखिए, उसका भी कुछ काम नहीं है। फिर है कि आप hide record window when record, तो इससे क्या होता है कि जो ये साइड में आपको दिख रहा है तो ये पूरा मतलब छिप जाता है, तो उसको भी नहीं छिपाना है, तो उसको भी नहीं करेंगे, क्योंकि आप छिपा देंगे उसको तो फिर आपको वीडियो चालू में बंद करने में और आ, आ, वापस से चालू करने में आपको प्रॉब्लम होगी। फिर ये है shake phone to stop recording. तो shake phone to stop recording में आपको क्या करना है कि उसको बंद रखना है। क्यों? क्योंकि आप जब भी अपना फ़ोन सेक करते हैं, मतलब उसको थोड़ा बहुत वाइब्रेट करते हैं, तो ऑटोमेटिक आपकी जो रिकॉर्डिंग है वो रुक जाएगी। तो इससे भी डिस्टर्ब हो सकता है आपका मोबाइल, यदि हाथ से हिल जाता है तो भी वो बंद हो जाएगा। फिर आप इसके बाद इसके बाद है popup notification after screenshot, तो इसको भी ज़रूरत नहीं है। अब मेन पार्ट है काउंटडाउन, तो ये काउंटडाउन में आपको पाँच सेकंड दस सेकंड जितना भी रखना है रख सकते हैं। नो काउंटडाउन मत रखिए, आप कम से कम तीन सेकंड रखिए। मैंने इसमें तीन सेकंड रखा है। उससे क्या होता है कि आप एटलीस्ट आपको थोड़ा दो तीन सेकंड का टाइम मिल जाता है, तो आप उसको पाँच सेकंड दस सेकंड ये भी रख सकते हैं। तो आप मैं इसको तीन सेकंड कर देता हूँ। Hide recording button on home page, इसको भी आप आ, मत चालू कीजिए। उससे क्या होगा कि आ, जो बटन है जिससे आप मतलब इसको क्या करें, मतलब ये देखिए ये कोने में ऐसा बटन बताता है, तो आप इससे कभी वीडियो चालू में उसको बंद करना है चालू करना है वो कर सकते हैं। Keep recording when screen is off, इसकी भी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप जब स्क्रीन ही आपका बंद हो गया है तो वो रिकॉर्ड करके क्या करेंगे उसको। Pause recording for incoming call, इसको आप चालू कर दीजिए, बहुत ज़रूरी है। इससे क्या होगा कि फ़ोन आते ही आपका जो रिकॉर्डिंग है वो बंद हो जाएगा। तो उससे फ़ायदा ये होगा कि आपका जैसे फ़ोन आता है तो उसमें जो आवाज़ आने लगती है वो बीच में नहीं आएगी, नहीं तो हमको क्या करता है उसको ट्रिम करना पड़ता है। आप उस आप इसमें स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, उसके लिए आपको ये स्क्रीनशॉट वाला ऑप्शन चालू करना पड़ेगा। तो इसको भी हम अभी बंद रखते हैं, स्क्रीनशॉट लेने की कोई ज़रूरत है नहीं। आप कैमरा चालू कर सकते हैं, इसमें देखिए ये कोने में मेरा फेस आने लगा, तो आप ये कैमरा भी, अब कैमरे में और एक चीज़ है कि आप कैमरे को मतलब ये देखिए कैमरे को आप ऐसे बढ़ा भी सकते हैं, कम कर सकते हैं। आपको फ्रंट कैमरा चाहिए कि बैक कैमरा चाहिए वो भी आप सेट कर सकते हैं और उसको किसी भी समय पे काट भी सकते हैं। कैमरे में आप एक बे, बेस्ट चीज़ है कि आप कैमरे में आपको बहुत सारे यहाँ पर फ्रेम दिए जाते हैं, तो आप ऐसा फ्रेम लगा सकते हैं। जैसे मैंने इसके टीवी वाला लगा दिया है, ये टेडी बियर का लगा दिया, तो ऐसे कुछ भी फ्रेम आप लगा सकते हैं और इसमें से कोई भी फ्रेम आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो ये कैमरा फ्रेम का बहुत अच्छा ऑप्शन है इसमें। फिर सौ टचेस, सौ टचेस चालू रखते हैं तो आप मतलब उसको कहाँ कहाँ मतलब उस आपने जो टच किया वो सब उसमें बताएगा। जी I F recorder की भी कोई ज़रूरत नहीं, आप यदि educational video बना रहे हैं।
वाटर मार्क तो वाटर मार्क तो ऑब्वियसली आप डिजेबल ही रखेंगे, क्योंकि वाटर मार्क तो आप DU Recorder लिखा है ऐसा आप पसंद करेंगे नहीं, तो आप ड्यू वो बंद रख सकते हैं। ये थीम है, थीम इसमें बहुत सारी रहती है, इसकी भी कोई ज़रूरत नहीं है। वो सिर्फ आपको मतलब DU Recorder में कैसी थीम है वो। अब इसमें मेन पार्ट आता है ब्रश का। तो आप यदि यहाँ से ब्रश चालू करते हैं तो आप ऐसे स्क्रीन पे लिख सकते हैं। ब्रश में है कि आप मतलब कलर भी बदल सकते हैं, जिस कलर का चाहे। जैसे मैंने इसको रेड कर लिया तो ये रेड चलने लगा। आप इसको मोटा पतला भी कर सकते हैं, जैसे मैंने इसको इतना मोटा कर दिया तो ये देखिए इतना ये मोटा चलने लगा। आप इसको पतला भी कर सकते हैं। अब ये इसमें एक ज़रूरी चीज़ है कि जब आप ब्रश यूज कर रहे हैं तब आप स्क्रीन को स्क्रॉल नहीं कर सकते, मतलब स्क्रीन को ऐसे ऊपर नीचे नहीं कर सकते। जैसे मैंने अभी देखिए ये जैसे ब्रश चालू किया तो अब इससे क्या होगा कि स्क्रीन लॉक हो जाएगी और आपको अब आपको ब्रश को बंद करना है तो ये ये जो नीचे नीचे कट वाला बटन है इसको कट करना है और आपको स्क्रीन को रोटेट कर लेना है, स्क्रॉल कर लेना है ऊपर की तरफ। तो इसको ऐसे बंद कर देते हैं और फिर ये आपका ब्रश का साइड में ऐसा रहेगा तो उसको यदि आप टच करते हैं तो वापस आपका ब्रश चालू हो जाता है। ये देखिए ये ये जो ये लेफ़्ट साइड कोने में आपको ब्रश दिख रहा होगा, ये ये यहाँ पे ये सिंबल है। तो इस ब्रश से आप मतलब चालू कर सकते हैं वापस रिकॉर्डिंग। तो ये बहुत अच्छा फीचर है इसमें। तो इस ब्रश आप इसको ब्रश चालू रखिए। उसके बाद है पर्सनल वाटरमार्क फॉर रिकॉर्डिंग। आप मतलब इसमें बहुत बढ़िया ऑप्शन है कि आप मतलब खुद का कुछ वाटरमार्क रखना चाहते हैं। जैसे मैंने अभी Hemnandan Yadav लिखा है, आप अपने चैनल का नाम knowledge is currency है तो knowledge is currency लिख सकते हैं। आप उसको कभी भी डिलीट भी कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। Personal watermark for live stream, मतलब आपने यदि वीडियो लाइव किया है तो लाइव में भी आप यहाँ से इसको ऑन कर सकते हैं। तो ये भी बहुत अच्छी चीज़ है। अलाउ नोटिफिकेशन, नोटिफिकेशन चालू रखेंगे तो आपके आएगा। मतलब अब इधर कुछ उतना काम के काम का नहीं है। लैंग्वेज है, आप इंग्लिश रखेंगे तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके बाद आप इसमें जा सकते हैं। आप video edit video, merge video, image, आप इसके लिए आ, मैं इसके बाद ने, नेक्स्ट वीडियो बनाता हूँ। उस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि कैसे आप बहुत ही अच्छे से वीडियो एडिट कर सकते हैं। यहाँ पे एडिट का जो ऑप्शन आता है, यहाँ से आप कैसे वीडियो एडिट कर सकते हैं और आ, कैसे वीडियो को क्रॉप कर सकते हैं, वीडियो में मतलब अपनी इमेज लगा सकते हैं। और ख़ास बात यह है कि आपको कहीं भी वाटर मार्क नहीं मिलेगा। किस आप कितना भी लंबा वीडियो हो, कुछ भी हो, आपको कोई भी वाटर मार्क नहीं मिलेगा।
और इसमें वीडियो को कंप्रेस करने का भी एक ऑप्शन आता है, तो इसके बारे में भी थोड़ी हम डिटेल में चर्चा करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइए। और एक ख़ास बात, ये जो वीडियो मैंने रिकॉर्ड कर लिया है इसको भी मैं DU Recorder में ही एडिट करके और उस पर अपलोड करूँगा। तो DU Recorder से कितना अच्छा एडिटिंग हो जाता है ये भी आप इस वीडियो को ही देख लीजिए। और मैं ये अगले वीडियो में DU Recorder से एडिटिंग कैसे करते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। थैंक यू, जय हिंद।